है आइज कर दोस्तों सवागत है हमारे आज के विडियों वाज चेनल आर्जटर के गायाता है तो दोस्तों इसी तरीके से आज हम तायर्स के बारे विडिस्कृस करेंगे दोस्तों तायर से कुछ स्पैसिफिकेशन होते हैं जिनकी वज़त से हम टायर की manufacturing के बारे में जान सकते हैं, टायर की size, उसके weight, और किस तरीकी की टायर है, यह सारी चीदे हम उन specifications से जान सकते हैं And guys, यह सारे specifications आपकी bike, आपके car के tires पे लिखी हुई होती है तो दोस्तों, इस specifications के बारे में जानने के लिए हमारा आज का वीडियो आगरी second तक जरूर देखें तो दोस्तों, marking on tire Guys, tire में कुछ इस तरीके के letters लिखे होते हैं Like P, 205, 60, R, 16, 92 and V तो दोस्तों, यहां होता है, P stands for tire type Guys, वह tire किस तरीके की गाड़ियों में यूज किया जाएगा यह उसके first letter से पता चलता है तो जैसे कि यहां पे अगर P लिखा हुआ है तो इसका मतलब है यहां पे passenger तो यह tire passenger vehicles के लिए यूज किया जाता है और यदि वहां पे अगर T लिखा हुआ है तो मतलब वह temporary vehicles के लिए यूज किया जाता है अगर वह इसी तरीके से वहां पे LT लिखा हुआ है तो वह light truck के लिए यूज किया जाता है इसी तरीके से अगर वहां पे ST लिखा होगा तो वह heavy duty trucks के लिए यूज किया जाएगा तो दोस्तो इसी तरीके से आप आते हैं दूसरे लेटर पे अगर यहां देखा जाए तो guys यहां एक digit होता है like यहां पे 205 लिखा हुआ है तो guys यहां होता है section width तो देखा जाए तो guys अगर यहां एक tyre है तो इसकी जो यहां चोडाई है इसे section width कहा जाता है और यहां section width mm में होता है तो guys अगर वहां पे 205 लिखा हुआ है तो इस टायर का section width 205 mm होगा guys इसी तरीके से कुछ 235, 245, 275 इस तरीके के भी section width हो सकते है next आता है 60 तो guys यह 60 होता है aspect ratio and aspect ratio section height और section width का ratio होता है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पे यह एक टायर है इस टायर में यह section width होता है ठीक उसी तरीके से यह vertical axis की जो length होती है इसे section height कहते है तो यहां चोडाई हो गई section width और यहां height हो गई section height and अब next जो letter है हमारे पास वो है R तो guys यह R टायर के construction को show करता है टायर किस तरीके से बना हुआ है यह इस letter से पता चलता है तो देखिए यहां पे तीन तरीके के टायर्स बेसिकरी यूज के जाते हैं जिनमें पहला होता है radial, bias and diagonal तो अगर गाड़ियों में R लिखा हुआ है तो वहां पे radial tires होंगे अगर B लिखा हुआ है तो bias tires होंगे यदि D लिखा हुआ है तो diagonal bias tires होंगे next आता है 16, यह 16 rim diameter को show करता है जो की inch में होता है like 16 और 17 guys rim एक metal body होती है जिस पे tire को mount किया जाता है okay guys अब next आता है 92, 92 load index होता है मतलब वह tire कितने load को bear कर सकता है like अगर यह 92 है तो यह 600 kg aprox weight को bear कर सकता है अगर 95 है तो 630 kg weight aprox weight bear कर सकता है तो guys next आता है V और यह V speed symbol होता है जो की जो की अलग-अलग tire की अलग-अलग speed limit को show करता है like अगर वहाँ पे V लिखा हुआ है तो वह 240 km per hour तक के speed को bear कर सकता है ठीक उसी तरह से अगर Q लिखा हुआ है तो up to 160 km per hour T लिखा हुआ है तो up to 190 km per hour अगर S लिखा हुआ है तो 180 km per hour H लिखा हुआ है तो 210 km per hour अगर W लिखा हुआ है तो 270 km per hour तो दोस्तों यह थे marking on tires guys कहीं कहीं पर आप यह first letter को नहीं देखेंगे यह बहुत ही कम use होता है but basically इसे use करना होता है but दोस्तों आप जो देख रहे हैं यह बागी के 6 digit and letters यह सारे definitely आपको सारे tires में मिल जाएंगे जिसके तुरू आप जान सकते हैं उस tire के specifications तो दोस्तों थानने दूस्तों हमारे आज जी प्रशाएंगे अपकर आपकर मारा वीडियो पसंद आया तो like वटन है करना ना बूले और this video को अष्स्तों को शायर करें हमारे चानल को सब्स्राइब करें और बल करना ना बूले तो दोस्तों जल्दियों जाईए अपने घर की गाड़ियों के स्पैसित की शन देखियों और अपने टून की टारेस के बारे जानेए